माँ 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 राहिल के नाम सही लगता था के वो जल्दरे लपाएगी पर्वर्दिकारा स्की जुदाई पर मचे सब्रता फर्मा भी पर्वर्दिकारा थेन पर्वर्दिकारा थे राव बाबाजान कि लोग आ गए अब किना फैदा है कहां है वो उस तरफ है चलती करो मेरे साथ आओ मेरे खुदाया सलाम नबी यहुदा सलाम तेर कर दी मैं बहुत तेर कर दी वो राहिल थी हाए मेरे खुदा मसाहिब और अबिया दोनों देरी ना दोस्त हैं इस किसम के मसाहिब हमारे लिए नए नहीं हम इस मुसीबत में भी खुदा की पना मांगते हैं तुम यदिनल लिया हो राहे की बहर तुमको ताजिय फ्रेश करती हैं देख रहे हो बेटा जह तुमने कदम रखा है कारवसरा इसे जादा कुछ नहीं है कुछ लोग आते हैं चले जाते हैं और शामदीद तुम्हारे कदम मुबारक इसके कदम ना मुबारक है इसका नाम बिन अनी है नहुस्सत का बेटा ये मेरी बैंग की मौक का बाइस बना बस करो बस भी करो मौत और सिद्दी किसी और के हाथ में है इसमें बच्चे का क्या खुसूर बिन अनी नहीं बिन यामीन फरसंदस्तिरास्त ये अपने बाबा का अब दस्तिरास होगा तुम कौन हो मेरी जान यूसफ राहील का बैटा हो तो तुम राहील की निशानी हो सबसे पहले तुम से ताजियत करनी चाहिए एडनी कर्या डिशाना नहीं कRIकानी प esa अनुम हो थूछ caring दिसक्यानी Mac शिसक्तित रही टतो commission रहीं हो तुम हो एडनी मौसें बातर सुम हाँ परवर्दिगारा परवर्दिगारा राहील की रूख को गरीक रहमत फर्मा खाहील की रूख करीक रहरा कमा आमीन पुपो मेरे बाबा कहते हैं खुदा जिसे भी ज़्यादा चाहता है वो उसे अपने पास बला लेता है पुपी की जान तुम जानते हो कि तुम्हारी मा खुदा के पास है जानता हूँ खुदा ने उनको अपने पास जन्नत में बला लिया है लेकिन उनके ज़दाई बरदाश नहीं कर सकता मैं खुदा से दुआ को हूँ कि इस मुसीबत की घड़ी में तुम्हें और तुम्हारे बाप को सबरे जमील अता करे फाइका पुपो क्या जन्नत यहां से बहतर जगा है हाँ मेरी जान बहतर है तुम अपनी उमर से कहीं जादा समझधार हो मेरी बच्ची खुदा तुम्हें सलामत रखे मुझे इस बच्चे के खुपसूरा चेहरे और दिलनशीन बातों में जो यह कर रहा है बुजर्गी के असान नजर आ रहे हैं यह अपनी उमर के दूसरे बच्चों से कहीं जादा होश्यार है जो के नाकाबिल यकीन है बस करो बेहन बस करो यूसुप भी अपने दूसरे भाईयों ही की तरह है उमसे मुक्तलिफ नहीं है यूसुप का चेहरा और इसकी बाते मेरे लिए दिलनशीन है मैं चाहती हूँ कि तुम इसकी परवरिश की जिम्मेदारी मुझे सोब दो शायद इस थरह इसकी मा की कमी को कुछ कम कर सकूँ मैंने अपनी बहन से बादा किया था कि मैं उसके बच्चों को कभी मा की कमी मैसूस ना होने दूँगी अपने दूसरे बच्चों की तरह इनकी भी परवरिश करूँगी लेकिन तुम अपने इतने बच्चों के साथ कैसे कर सकोगी ये मुम्किन ही नहीं मैं इजासत नहीं दूँगा कि ये लमे भर के लिए भी मेरी निकाहों से दूर हो वो शहर जहां आखरी उम तक रहना है आगे याकूब नभी का काफला आ गया आ गया याकूब नभी का काफला आ गया वो शहर आ आ गया जान्या! जान्या विगा झान्या! figuring हम आख बार, अचर कोई आख को दिके ठार factory, आख को पही हम खारी, आख करना भास करें साय एार ही हाव हुआ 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 नबी खुदा के कदम मुबारक हूँ हम आपके गम में बराबर के शरीक है आप पर जो मुसीबट टूटी हमें उसकी खबर ना थी खुदा आपको सबर जमील अता करे मौत और जिंदगी खुदा के हाथ में है और हम इसकी रजा में राजी हैं खुशामदीड आप कियामत का बहुत बहुत शुक्रिया खुशामदीड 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 ये राहिल का पेटा यूसुफ है ना कि खुशाम दीद कि देखो इनका बेटा यूसुफ कितना खुबसूरत है कि भेन हमारे बाबाय साख नभी का मखबरा कहां है तुम जानते हो वहीं जा हमारे दादा हजरत इपराहिम अले जानाम और उनकी जोजा का मखबरा है और हमारी मां रफा के अवर भी वहीं है पहले में उनकी जियारत और उनके साथ एहत कहरादा रखता हूं लिया सबको खबर कर दो के मिलकर वहां जाएंगे यहुदा लावी बिस्मा जो आमानत मैंने तुम्हारे सुपर्ट किर्थी वह ले आओ हम अपने बाबाय साह के मजार पर जा रहे हैं कर दोरो भाड है खुदा का दुरूद हो इब्राहीम पेखंबर पर खुदा इब्राहीम और इसाग की अर्वा को शाद रखे कनान की लोगों की हिदायत और इमान इन्ही की महरबानी से है आखरी लमात में वो आपको देखने के लिए बेकरार थे उन्होंने रिसालत आपकी सुपोर्ट की है और वस्यत फर्माईए कि इब्रानियों की हिदायत की जिम्मदारी खुबूल फर्माएं इन पाक तनियत हस्तियों से मदद का खास्तगार हूं और खुदा से रिसालत की इस अजीम जिम्मदारी की अंजाम दही पर मदद तलब करता हूं ये गमीज हमारे दादा हजरत इब्राहीम की है जो हमारे बाबा इसाख को विरासत में मिली और अब आप इसके वारे से हैं आपकी अदम मजूदकी में बाबा की ऑलादों में सबसे बड़ी होने की वज़ा से मैं इसकी अमीन थी और अब मैं ये अमानत आपके सुपूर्ट करती हूं बाबा की वस्यत के मताबिख ये गमीज आपके बाद आने वाले तमाम अंबिया तक पहुचेगी इस गमीज को अबाही रिसालत भी कह सकते हैं मुबारक बात पेश करते हैं मैं और कनान के लोग आपकी बैद करते हैं और हज़त इसाब के बाद आपको नभी खुदा मानते हैं और आपकी रिसालत की गवाई देते हैं मुबारक बात देश करते हैं तुम्हारा क्या ख्याल है ये खमीज बाबा के बाद किसको मिलेगी जाहिर है जो भी सबसे ज्यादा ताकत वर होगा गलती पर हो वो जिसका इमाँ सबसे ज्यादा कवी होगा जाहिर हैं झाल झाल जाओ झाल कर दो यह प्रूज़ लुट जख जब जब जबुटार देता खार जब जब हैं जब एक रिवर जब एक रिवर जब एक के रिवर खो अगार जब हैं मुझे भूख लगी है हमें खाना नहीं दोगी मा खाने का क्या होगा थोरा इंतिजार करो क्या बात है क्या बात है आप क्या हुआ खाना क्यों नहीं खा रहे हो यह तो बहुत कम है यूसफ को ज्यादा क्यों दिया चुप चाप अपना खाना खाओ बस करो लिया क्या कर रही हो खुद पर काबू रखो बिन्यामीन को मैं समाल लेती हूँ तुम अपने बच्चों को खाना खिलाओ इतने सारे बच्चों का पालना मुश्किल है लिया हख बजानिब है अपने साथ बेटों और बेकी के साथ रहेल के बच्चों का भी जाफा हो गया है मैं फिर कहती हूँ कि मुझे हमेशा ही से साए बेवलाद होने की खायश रही लेकिन यह आरजू कभी पूरी ना हो सकी मेरी जिन्दगी अब जादा नहीं रही मैरी यह खायश पूरी कर दो राही के इस बच्चे को मुझे दे दो इतने नान रखो मैं इसे अपनी पलकों में छुपा कर रखूंगी देख रहे हो ना के लिया वेचारी भी किस कदर मुश्किल में गिरिफदार हो गई है तो मैं यूसुफ और उसके भाए के मुतालिख को सोचना होगा लेकिन उसकी दूरी को कैसे बरदाश्ट करो अगर दूर ले जाओं तो बरदाश्ट ना करना अगर इसे हर रोज तुमारे पास लेकर ना हूं तो वापस ले लेना अगर इसकी मुहबत में कमी करूं तो मैं अपरी जिन्देगी के यह आखरी आयाम यूसुफ के साथ गुजार लूँ यकीन जानो इस तरह रखूंगी कि राहिल की रूफ भी शान रहे और तुमारा दिल भी लेकिन फाइका राहिल से किये के मेरे वादों का क्या होगा मैंने जो किसम खाई थी कि उसके बच्चो कि मा की कमी का ज़रा भी असास नहीं होने दूंगी फाइका तुम्हारी कसम को अमली जामा पहनाएगी यकीन वो यूसुफ को उसकी मा से कम अजीज नहीं रखेगी तो मैं डर है कि मैं बच्चों की जयात्ती की वज़़ा से यूसुफ का ध्यान नहीं रख पाउंगी नही बलके मुझे तो खौफ है कि कहीं तुम दूसरे बच्चों को नजर अंदास करके सिर्फ यूसुफ पर तो बच्चों न देने लगो यूसुफ मेरे बेटी इधार आओ बेटा ये बताओ कि तुम अपनी फुपी फार्का के साथ जाना चाहोगे जी बाबा फुपो फार्का एक अच्छी मा है मगर तुमारी मा की तरह अच्छी नहीं लेकिन कोशिश करूँगी कि मुझ मैंसे तुम्हें उसकी खुश्बु आए शुकर गुजारूं आपकी मैं आपसे वादा करती हूँ कि जहां से जादा इसे अजीज रखूँगी और अपने सीरे से लगा कर रखूँगी इससे पहले कि मेरा इरादा बदल जाये से यहां से ले जाओ इसका मतलब है अब हम यूसफ से नहीं मिल पाएंगे ये तुमसे किस ने कह दिया फुपी की जान ये हर रोज तुमारे साथ यहां खेलेगा तो क्या हम अभी यूसफ के साथ खेल सकते हैं हाँ हाँ क्यों नहीं अरे तुम्हारा खाना तुम लोगों ने अपने खाना खातम नहीं किया कर दो कर दो आज के बाद भेड़े तुम्हारे हवाले हैं आएंदा में तुम लोगों के साथ नहीं जाओंगा मुझे लोगों के मसायल हल करने है जिसके लिए हम कनान आए है ख्याल रखना भेड़ों को कोई खत्रा पेश ना आए घबराएं मत बाबा अब हम बच्चे नहीं रहें जानता हूँ जानता हूँ चलो अब जाओ सलाम भुपो सलाम मेरी जान सलाम खुदा तुमारा हामी और नासिर बच्चो वो देखो यूसूफ सलाम खुपो फाएका सलाम मेरी जान यूसूफ का ख्यार रखना हूँ जी अच्छा सलाम नभी खुदा पर सलाम यूसूफ चल्दी करो पकड़ो इससे पकड़ो इसे जादी करो किसने कहा यतीमी बुरी चीज होती है कितने खुश्कूसमत होते हैं यतीमी अगर यतीम होना इतना ही अच्छा है तुम सब क्यों नहीं मर जाती शायद तुमारे बनने के बाद तुम्हारे बच्चों को भी ज़्यादा तबज़ों मिल जाए नहीं मा बला के कहने का ये मतलब नहीं था पुपी मेरे कहने का मतलब था कि आप काफी अच्छी तरह से योसुफ की परवरीश कर रही है और इसके लिए मेरबन मा की तरह है रहने दो तुम्हारी बातों का मैं खौफ समझती तुम लोगों को क्या हो गया यानि जरासी मुहपत भी एक बिन मा की बच्चे के लिए तुमसे बरदाश्ट नहीं होती ख्याल रखना बेहन कहीं तुम्हारी यूसुफ से हद से ज्यादा वाबस्तगी और उसको सजाना सवारना उसके भाईयों में हसत का बीच नबो दे यूसुफ को तुम्हें सोपने की असल वज़ा भी लिया कि उससे बेंतहा महबत करना ही थी वो ना चाहते वह भी यूसु और उसके भाईयों के दर्मियान फार्क कर बैठी थी जो तुम्हारे बेटों में हस्द और कीना का बीच बो रहे हैं वो बला और जुल्फा हैं लिया नहीं खुदा यूसुफ को हासितों और दुश्मनों की शर्प और बद नजरों की नजर से महफूज रखे पता नहीं क्यों उसके लिए दिल परिशान रहता है परिशानी की कोई बात नहीं अगर इजाज़तों तो उसे ले जाओं जानती हूं यूसुफ को भूख लगे होगी यूसुफ जी आजाओ बेटा चलो चले मेरी जान खुदा हाफिज खुदा हाफिज खुदा हाफिज मा यूसुफ के कपड़े देखें वो फाइका ने इसके लिए सिये हैं हमारे लिए भी ऐसे कपड़े सियोगी ना मेरा ख्याल है कि कोई और बात है जो बाबा हमारे साथ नहीं आए मसलां कौन सी बात यूसुफ वो यूसुफ के साथ हैना चाहते हैं मैं ऐसा नहीं समझता वो पैयमबर हैं और उन्हें लोगों के दर्मियान रहकर उनके मासाइल हल करने होते हैं यूसुफ के कपड़े देखे हैं तुमने देखें बहुत खुबसूरत लग रहा था बड़ा खुश खिसमत है लावी यहूदा चलना नहीं है आरें चलो चले यहूदा चलो उसकी हालत तो और बेतर हो गई है बजाइर राहिल की मौत कमस्कम यूसुफ के लिए तो बुरी साबित नहीं हुई कहने को तो तुम भाई हो मगर तुम्हारी बातों से नहीं लगता यह पैनो यह पैनो यहीं रुको तुम जानते हो यह क्या है? यह मेरे बापा और तुम्हारे दादा इसाख नभी का कमरबंद है मेरी खाश थी कि यह उसे दुम जो कारे रिसालत को जारी रखे मुझे उमीद है के इसके वारिस तुम ही हो मुझे यह कमरबंद अच्छा लगा है हजरित इबराहिम अलेशलाम की कमीज और यह कमरबंद मेरे पास अमानत थी कमीज मैंने भाई को दे दी यह कमरबंद फिलाल तुमारे पास रहे इसे कई गुम ना कर देना मैं डरता हूं कि कोई इस कमरबंद को देखकर नाराज ना हो जाए मसलन कौन मसलन मेरे भाई इसकी तुम फिकर मत करो चलो जल्दी करो हमें तुमारे बाबा की दर्स में पहुचना है चलो हसद यानि वो नेमत और दौलत मकाम मनजलत जो किसी बंदे को अता हुई है उसकी नाबूदी की आरजू करना हसद यानि किसी के पास किसी नेमत के होने को बरदाश्ट ना करना हसद यानि दूसरों की काम्याबी और खुशकिसमती को बरदाश्ट ना करना और दूसरों की फुक्र तंगदस्ती का खुआश्च मंद होना अब तुम में से कोई बताए कि हसद किसे कहते हैं वो कमर्बंद जो यूसुफ ने बांदा हुआ है वो तो इसाप नभी का है फायका ने यूसुफ को क्यों दिया मेरा ख्याल है यह तो आने वाले पेखंबर के हवारे क्या जाना जाए था यानि हासिद का दिन नहीं चाता कि लोगों के पास कोई नेमत हो शाबश हासिद वही होता है जो तुमने कहा हासिद हमेशा दूसरों की चीज़ों को देखकर गमगीन और रंजीदा होता है देख रहे हो खाव वो मानवी और इलमी चीज़े हो और मिठी मिठी बाते करा है खामादी और मालो मता आये दुनिया हों हसिद से बचने का क्या तरीका है ये कौन बता सकता है इसका जवाब यूसद को नहीं आएगा मेरे प्यारी युस्फ, क्या तुम्हारे जहन में कुछ नहीं आ रहा बाबा, क्या हासित को मालूम है कि इस दुनिया को एक ना एक दिन खत्म होना है शाबाश बेटा, शाबाश, जवाब यही है जो तुमने दिया हासिद को चाहिए कि जान ले कि दुनिया किसी के साथ वफा नहीं करती हासिद को ना दुनिया की नेमते में यसर आती हैं ना आखिरत के इनाम हासिद अपने हसद की वज़ा से दूनों जहां की नेमतों से महरूम रहता है और उसे कुछ हासिल नहीं होता ना हासिद ना मैसूद कोई भी इस दारे फानी में बाकी रहने वाला नहीं अगर हासिद ये जान ले तो अपनी दुनिया को हसद और तंग नजरी की वज़ा से जहन्नु में तबदील न करे एक बिन मा के बच्चे से महबबत करना फितरी बात है क्या जिनकी माएं जिन्दा हों उनसे महबबत ना करना भी फितरी बात है यानि जिनकी माएं हों उन्हें महबबत की जरूरत नहीं होती एक तरफ तो फुपो उसे नएने कपड़े पेनाती हैं और उसे सजाती सवारती है दूसी तरफ माँ उसे जानों पर बिठाती है और बहतरीन खाने देती है हमारे सामने उसकी इफाज़त जायर करते है लेकिन बाबा उसे हम सबसे ज्यादा चाते है हाँ बिलकुल वैसे आपस की बात है हमारा भाई यूसुफ है ही इतना समयधार और शीरी जबान उसका मासुम चेरा वाकियतन चाहे जाने के काबिल है हम सब ही अपने भाई यूसुफ को चाते हैं लेकिन गलती तो हमारे वालदین की है ना वो क्यों यूसुफ से हम सबसे ज्यादा प्यार करते है तुमने हमारे दादा इसाफ का कमर बन और बाजू बन देखा जो यूसुफ ने बांदा हुआ था बना कैरीती की अंबिया की मिरास है और बात में आनवाले पेगंबर को मिलनी चाहिए तो फिर फुपो फायका ने वो यूसुफ को क्यों दिया यह तो फुपो से भी पूछा जा सकता है वक्ते गुरूब जब गल्ला वापस लेकर चलेंगे तो फिर फुपो के पास चलेंगे बाईयों पत्थर चलो आजमा के देखते हैं मैं तुम सब को हरा दूंगा यह दो यहुदा ने फिर वही चुरू कर दिया जो जीतेगा वही बाबा का जानशीन होगा चलो शाबाज जो लगा जो जीतेगा वही बाबा का जानशीन होगा जो जीतेगा वही बाबा का जानशीन होगा जो जीते बसलोगर जाफ जाफ। सलाम जुल्फा सलाम कहां जा रहे हैं गल्ले को बाड़े में छोड़ेंगे पिर हम फुपो फायका के पास जाएंगे दरसल हमें उनसे कुछ काम है हमें भी उनसे बहुत कुछ पूछना था और अभी हम वहीं से आ रहे हैं मेरे ख्याल में यू बिना बताये तुम्हारा को फायका के पास हैं वो यूसुफ से मिलने गए हैं और ये सब देखकर तुम लोगों को शायद अच्छा ना लगे क्यों वहां ऐसा क्या हो रहा है चलो देखते हैं ये कौन सा मुश्किल काम है आजाओ देखा बाबा यूसुफ को हम सब से जादा कितना चाहते हैं यहुदा फजूल बाते मत करो जब हम चोटे थे तो बाबा के जानों पर इसी तरह बैठते थे और वो इसी तरह मुवबत करते थे बलहा और जुल्फा इसी लिए कह रहे थी कि फुपो फाइका के पास यूही अचानक मत जाना फजूल बाते मत करो मैं तो जा रहा हूँ यही रुको बेटा सलाम बाबा सलाम बाबा सलाम मेरे बच्चों सलाम खांदान याकूब के मर्दों जीते रहो मेरे बच्चों तुम लोग तब लोटे बस अभी अभी भेडों को बाड़े में छोड़ा और यहां आ गए ताके ताके क्या हम आए हैं ताके फाइका फुपो से कुछ बाते कर सके हां बोलो सुन रही हू पुपो यह कमर्बन हमारे दादा इसाख नभी का है ना हाँ ऐसा ही है लेकिन यूसुफ के लिए सिफ एक खिलो ना है मैंने सोचा कि यूसुफ इसम मशूल होकर अपनी मा के गम को भूल जाए लेकिन बिलहा कह रही थी कि ये कमर्बन गुदिश्टा नभी की मिरास है और इससे बाद में आने वाले नभी को मिनना जाए इसाख नभी के बाद मैं नभी हूँ ये कमर्बन मेरे लिए बाबा की मिरास और यूसुफ के लिए एक खेलने और मश्कूल रहने का वसीला है बलहा और जुल्फा जब तक राहिल जिन्दा थी उससे असद करती थी अब जब कि वो नहीं रही तो उसके बच्चों से असद करती है उनकी बात पर कान मत धहरा करो बाबा यहुदा कह रहा था कि आप यूसुफ को हमसे ज्यादा चाहते हैं ऐसा नहीं है लेकिन आज आप यूसुफ से मिलने आये उसे अपने जानू पर बिठाय हुआ था तुम लोगों को भी बच्पन में अपने जानू पर बिठाता था अगर तुम लोग भी मुझसे दूर होते तो तुम्हें भी देखने के लिए आता मैं तुम सब को चाहता हूँ मैं मजीद ऐसी बाते सुनना नहीं चाहता हूँ चलो चलो कि मैं तुम लोगों को घर के मर्द और अपना दस्तु बाजू समझता हूं और एक तुम लोगों के एक छोटे से तब्जोर बच्चे से बराबरी करते हो खुदा आफिस बेन फाय का पुपो बाबा से कहिए कि वो मुझसे महबत ना किया करें क्यों बेटा इसलिए कि मेरे भाई नराज होते हैं मेरी जान तुम्हें मा की महबत तो मिली नहीं क्या आप बाब की मापस से भी महरूम रहना चाहते हो यूज रहना स energetic से ता लूँगा यूँ कि वसल पखिए काव साता डिस NO करुबान की पित्क दी प्सकानि medicine नहीं कि बद्धनय यूण तिए ए जने दिए जटिए भाओ जो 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 कर फंप से नियारग लगता हो घप है कि … जय कर आुल कि मुले कि अ दो कि भनल भाइ़ bed, कर भाइ़ डिंढा है। कि मुल narrative कि भी अजयो है यूसुप आराब से यहां आजा मेटा यहां मेटाव साफ्यस का अन्हा साजू करो छुप जाओ जल्दी करो जाओ छुप जाओ सब लोग छुप गए मैं बीस तक गिनती हूँ जाओ ढूंडो उन्हे लेकिन अभी तक यूसुफ को नहीं ढूंडा यूसुफ पता नहीं यूसुफ कहा चला गया यूसुफ यूसुफ खेल खतम हो गया बहर आ जाओ यूसुफ कहा हो तुम यूसुफ कहा हो तुम यूसुफ कहा चला गया है मिल ही नहीं रहा कहीं जहत पर तो नहीं है फाइका पुपोर विस्मा के पास तो नहीं गया तुम लोग मेंचे रूंडो यूसुफ विस्मा यूसुफ को तो नहीं देखा यहां तो नहीं आया क्या हुआ यूसुफ गुम हो गया है यहां तो नहीं आया है क्या हुआ यूसुफ गुम हो गया है गुम हो गया तुम कहा थे जो गुम हो गया क्या वो तुमारे साथ नहीं खेल रहा था वो छुप गया था और अब मिलना ही रहा है सब जगह देख लिया है हाँ सब जगह देख लिया वो मेरे भाई की अबानत है आओ देखाओ कहा खेल रहे थी जब गुम हुआ हम यूसरफ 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 पाप के जान कहा हो यूसरफ कहा आओ यूसरफ कहा हो यूसफ जद पर तो नहीं है यूसफ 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 यूस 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 यूस